Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, we are going to continue our series of CDP. So आज की वीडियो में हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं और इस टॉपिक में से आपको एक या दो क्वेश्चंस 100% देखने को मिलेंगे। So the topic is RTE Act 2009, that is Right to Education Act 2009। So friends, इस टॉपिक में जो भी इन्होंने बातें कही हैं, ठीक है, जो प्रोहिबिटेशंस दी हैं, जो एम है इसका कंप्लीट हम इसको पूरे डिटेल में अच्छे से देखने वाले हैं। तो बिल्कुल अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख ली तो RTE में से कोई भी क्वेश्चन आपको आ जाए तो I am sure आप 100% उसको करेक्ट अटेम्प्ट कर पाएंगे। So friends, starting with the session of today. So देखिए, सबसे पहले हमें क्या है, मीनिंग पता होना चाहिए। फुल फॉर्म RTE की यही पूछ लेता है, MCQ में ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। एक भी वर्ड अगर चेंज हो गया समझ लीजिए आपका आंसर गलत। सो RTE क्या है, the right of children to free and compulsory education act, ठीक है, 2009। तो इसमें बेसिकली 3 साल जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, हम अभी देखेंगे, ठीक है। लेकिन इसको एक्ट किस साल का बोला जाता है, 2009 का। ये जो एक्ट है बेसिकली ये तीन चीज़ों पर बेस्ड है। फर्स्ट क्या है कि एलिमेंट्री एजुकेशन पर फोकस करता है, जहां पर 6 से 14 साल के बच्चों को ये बोलता है कि फ्री एजुकेशन मिलनी चाहिए और वो एजुकेशन कंपलसरी है, नोबडी कैन डिनाई, या फिर उनको कोई चाइल्ड लेबर में नहीं लगा सकता। जो बच्चे 6 से 14 साल के बीच में उनके लिए एजुकेशन, टेक्स्ट बुक्स हैं, चाहे यूनिफॉर्म है, जो भी रिसोर्सेज उनको चाहिए वो सभी रिसोर्सेज उनके लिए फ्री हैं एंड कंपलसरी हैं उनको। अगर कोई बच्चा ऐसा दिख गया जो पेरेंट्स अपने बच्चे को स्कूल नहीं भेज रहे हैं, ठीक है, काम पे भेज रहे हैं, तो उनके अगेंस्ट भी एक्शन लिया जा सकता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको free and compulsory education act बोलते हैं, ठीक है। तो इसका एम क्या है, देखिए, universalisation of education. Universalisation of education means complete education provide करना सभी को, irrespective of any caste, creed, religion, poor, rich, किसी भी भेदभाव के बिना सभी को एजुकेशन मिलनी चाहिए, ये इसका एम है। क्लियर? अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हम सारे पॉइंट वाइज ये चीज़ पढ़ेंगे ताकि आपको पॉइंट्स में ही ये चीज़ समझ में आ जाए और याद भी रहे। तो हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, ठीक है, इसमें सारे जो हम कहते हैं अमेंडमेंट्स की जाती हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, जो चीज़ लिखी जाती है वही पार्लियामेंट में जाती है या राज्यसभा में से पास होकर आती है वो चीज़ें, वो सब क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में होता है। तो 12 दिसंबर 2002 को आर्टिकल 21 ए में एक अमेंडमेंट की गई थी in the constitution of India. वो क्या थी कि एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है क्या आर्टिकल का नेम और उसकी डेट।
सो, देखिए सबसे पहली डेट तो है ये 12 दिसंबर 2002, जब एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया गया था, यानी कि हमारा अधिकार बनाया गया था। किस आर्टिकल में? आर्टिकल 21 ए में। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। उसके बाद जब RTE Act किस डेट को प्रपोज किया गया था, वो था 4 अगस्त 2009, ठीक है। ये देखिए 2002 को फंडामेंटल राइट बनाया गया था एजुकेशन को। फिर जो Right to Education Act है 2009 का, वो किस डेट को प्रपोज किया गया, यानी कि संविधान में समझ लीजिए रखा गया, अभी लागू नहीं हुआ 2009 4 अगस्त को, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ फोर्स में कब आई, यानी कि इम्प्लीमेंट किस डेट को हुई, दैट वाज अप्रैल 1 2010। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसी साल क्या है, अप्रैल 1 2010 को जब RTE Act implement हुआ था, उसी दिन इम्प्लीमेंट हुई थी CCE all over India. जो हमारा इस वीडियो के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक हम करेंगे that is CCE, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो उसमें भी हम डिस्कस करेंगे। तो एक ही दिन RTE Act ये भी इम्प्लीमेंट हुआ था और came into force all over, ये all over India except Jammu and Kashmir, क्योंकि तब वहाँ पर वो धारा लगी हुई थी। तो अभी तो देखिए अमेंडमेंट्स हो चुकी है, तो ऑल ओवर द कंट्री ये चीज़ जो है इम्प्लीमेंट हो चुकी है, लेकिन ये तब की बात है जब अमेंडमेंट्स नहीं हुई थी, ठीक है। लागू हुआ था 2010 में एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। तो CCE भी क्या है ऑल ओवर इंडिया में लागू हो गया था अप्रैल 1 को 2010 में, ठीक है। इसके बाद देखिए इंडिया क्या है, एक सौ पैंतीसवीं, वन थर्टी फाइव, I think ये 3 ही लग रहा है आप लोगों को। India became one thirty fifth country to make education fundamental right, यानी कि हमारी कंट्री से पहले एक सौ चौंतीस कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया है। और इंडिया का रैंक कौन सा है, समझ लीजिए 135 रैंक है इंडिया का, जब इसने एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया है। अब देखिए RTE Act जो है 2009, इसमें चैप्टर्स कितने हैं, 7। तो कहीं से भी देखिए क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ये तो ये छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसमें 7 चैप्टर्स हैं और कितने सेक्शंस हैं, 38 सेक्शंस हैं। क्लियर हो गई ये चीज़। अब हम इसकी और डिटेल देखते हैं। सो, देखिए जैसे कि अकॉर्डिंग टू RTE हमें पता है कि क्या कहता है, the state shall provide free and compulsory education to all children of age group 6 to 14, ठीक है। ये क्या है, एज ग्रुप है, और ये क्या है, क्लास है। 6 टू 14 के बीच में कौन से आ जाते हैं, ये होती है देखिए इसको अकॉर्डिंग टू RTE ये होती है primary classes class 1 to 5, और ये होती है upper primary classes, upper primary classes जो 6 टू 8 तक होती है, ठीक है। एलिमेंट्री लेवल पर इन बच्चों को जो एजुकेशन है वो बिल्कुल फ्री है, यानी कि उनके ना तो टेक्स्ट बुक्स के कोई खर्चा आएगा, ठीक है। गवर्नमेंट स्कूल्स में जो भी बच्चे लेते हैं एडमिशन, ना उनकी यूनिफॉर्म का कोई खर्चा, ना कोई बुक्स का खर्चा, ठीक है। इवन की ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी भी उनको फ्री प्रोवाइड करवाई जाती है, ताकि बच्चों ने सिर्फ कष्ट कितना करना है कि घर से उठ के अपना बैग उठाओ, यूनिफॉर्म पहनो और स्कूल में आ जाओ भैया पढ़ने के लिए, ठीक है। कंप्लीट फैसिलिटी इन्होंने दी है। और साथ ही में फ्री का तो ये मतलब हो गया, कंपलसरी का मतलब क्या है कि बिल्कुल उन्होंने एजुकेशन जो है लेनी ही लेनी है। इसके लिए एक आर्टिकल फिफ्टी वन ए है, ये भी आप लोगों ने ध्यान में रखना है। आर्टिकल 51 ए क्या कहता है कि it is the duty of parents कि वो बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाएं। अगर कोई पेरेंट्स जैसे कोई लेबर क्लास के होते हैं तो वो बच्चों को जल्दी लेबर वर्क में डाल देते हैं, तो उनके अगेंस्ट अगर कोई कंप्लेंट कर देना तो ये धारा लग जाएगी उन, उन पर, क्योंकि आर्टिकल 51 ए में लिखा गया है कि बच्चे का राइट है एजुकेशन लेना और आप लोगों की ड्यूटी है उनको एजुकेशन प्रोवाइड करना, ठीक है। Article 51 A is for parents. Clear हो गई ये चीज़। उसके बाद इन्होंने दी थी इसमें RTE 2009 में नो डिटेंशन पॉलिसी, यानी कि कोई भी जो बच्चा है उसको फेल नहीं किया जाएगा, भले ही उसके कितने ही गंदे मार्क्स हों लेकिन उसको फेल नहीं किया जाएगा, उससे बच्चों को डीमोटिवेशन होती है। लेकिन इस चीज़ में अमेंडमेंट की गई थी इन 2019। इन्होंने कहा था कि हम देखेंगे जो मिड वाली क्लासेस हैं, ये देखिए इसकी जो अपर लिमिट है क्लास फाइव और क्लास एट के बच्चों का पेपर करवा के देखेंगे, अगर वो पास हो जाते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर वो फेल हो जाते हैं तो उनको एक या डेढ़ महीना और दिया जाएगा, फिर उनका पेपर लिया जाएगा, या फिर अगर फिर भी वो पास नहीं होते हैं तो उसके बाद फिर से उनको टाइम दिया जाएगा, टीचर्स की एक्स्ट्रा सपोर्ट, ठीक है, एक्स्ट्रा स्टडी मटेरियल, या फिर उनको थोड़ी और एजुकेशन दी जाएगी ताकि वो अपना पेपर पास कर लें। लेकिन अगर फिर भी वो अपना पेपर पास नहीं कर पाते हैं, ठीक है, उनका स्टेटस फेल की तरफ आता है, तो वो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि उनको पास करना है या फेल करना है। ये अमेंडमेंट की गई थी 2019 में। क्लियर हो गई ये चीज़। उसके बाद देखिए क्या पॉइंट है कि प्रोविजन फॉर ड्रॉप आउट्स और non admitted child to be admitted to appropriate age class. अब देखिए काफ़ी जो पुअर सेक्टर में हम बात करें तो गर्ल्स को सिर्फ आ, कोई तो एजुकेशन प्रोवाइड ही नहीं करवाते हैं, वो तो यहाँ पर बिल्कुल ही फंडा कंप्लीट खत्म हो गया कि एजुकेशन प्रोवाइड करनी ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर कोई बच्चा सपोज कह लीजिए फिफ्थ क्लास में बच्चे को एजुकेशन देके उसको निकाल लिया गया, तो फिर वो हो गया आ, समझो बारह साल का हो गया वो, लेकिन अभी वो इस एज के बीच में है, इस एज के बीच में है ना, तो अगर उसने ट्वेल्व ईयर्स का होकर उसने स्कूल ज्वाइन करना है तो उसको एज अप्रोप्रिएट क्लास मिलेगी। अब एज अप्रोप्रिएट क्लास क्या है, सपोज बच्चे ने फिफ्थ क्लास में दस साल का बच्चा था, ठीक है, दस साल का बच्चा जो है फिफ्थ क्लास में है, तो वो अभी बारह साल का है, तो एज के अकॉर्डिंग वो कौन सी क्लास में जाएगा, सेवेंथ क्लास में। तो ऐसे नहीं है कि उसको फिफ्थ क्लास उसने छोड़ दी थी तो उसको फिफ्थ में एडमिशन मिलेगी, नो, वो अपनी एज के अकॉर्डिंग उसको क्लास में एडमिट किया जाएगा। उसके साथ साथ उसको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी, एक्स्ट्रा कोचिंग दी जाएगी स्कूल में ही, ताकि वो बच्चा सेवेंथ क्लास तक का जो सिलेबस है बेसिक, देखिए मेंटल ग्रोथ तो बच्चे की हो रही है ना, हमने कॉग्निटिव डेवलपमेंट किया था, ऐसे तो नहीं है कि बच्चे ने अगर स्कूल का छोड़ दिया तो उसका दिमाग का लेवल ही कम हो गया। एज के साथ साथ उसका जो दिमाग में विकास होना है, विकसित होना है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट होनी है, वो तो हो ही रही है। सिर्फ हमें उसको जो स्टडी मटेरियल है उसमें उसको थोड़ा सा राइज करना है, सेवन्थ क्लास के स्टैंडर्ड तक लेकर आना है। क्लियर? इसी हिसाब से हम अगर हम कहें कि छः साल का जो बच्चा है वो क्लास वन में जाना चाहिए, और अगर बच्चा नौ साल का है तो वो कौन सी क्लास में जाना चाहिए, सिर्फ इसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कि वो क्लास फोर में उसकी एडमिशन होनी चाहिए। तो अगर कोई बच्चा ड्रॉप कर देता है या फिर कोई एडमिशन ही नहीं होती, कोई पाँच साल सात साल के बच्चे ने एडमिशन लेनी है, ठीक है, तो फिर वो अपनी एज के अकॉर्डिंग ही क्लास में जाएगा, सिर्फ क्लास वन से स्टार्ट नहीं होगा ये सिस्टम। ये पॉइंट में ये बात बताई गई है। देखिए सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन भी आ सकता है। तो नेक्स्ट क्या है कि एजुकेशन, ये एजुकेशन क्या कहती है कि education should be free from anxiety, stress and fear. पुराने टाइम में जो सिस्टम था, ठीक है, ईयर के एंड में एग्जाम्स होते थे, टीचर ओरिएंटेड सारा curriculum, syllabus and the classroom environment वो होता था, वो नहीं होना चाहिए। बच्चों को थोड़ा फ्री माइंड रहना चाहिए क्लास में, वो इंटरेक्टिव हो, ठीक है, सारा कुछ उसी के अकॉर्डिंग हो, ताकि बच्चे एंग्जाइटी, स्ट्रेस और फियर से दूर हो। आगे तो टीचर्स का डर ही इतना ज़्यादा होता था, ये नहीं पता कब कोई मुर्गा बना दे, कब कब कहीं से थप्पड़ आ जाए, है ना, तो वो चीज़ें ख़त्म कर दी गई हैं। RTE ये कहता है कि ये चीज़ें ख़त्म करनी चाहिए, बच्चों का माइंड अगर फ्री होगा तभी तो वो डेवलपमेंट की तरफ सोच पाएंगे। नेक्स्ट is 25% reservation होनी चाहिए इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के बच्चों के लिए इन प्राइवेट स्कूल्स। अगर हम प्राइवेट स्कूल्स की भी बात करें तो उसमें भी जो 25% एडमिशन्स हैं वो उन बच्चों की होनी चाहिए जो अपने पे नहीं कर सकते हैं फीस वगैरह, ठीक है। तो ये पॉइंट्स इसमें थे। इसके बाद देखिए जो जो चीज़ें हैं ना, ये पॉइंट्स, सॉरी, ये पॉइंट्स आप लोगों ने नोट डाउन करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अपनी लैंग्वेज में एज it is आप इस चीज़ को उतार सकते हैं। Now we will see the prohibitions. जो चीज़ RTE RTE कहता है कि ये चीज़ आप लोगों ने नहीं करनी है, ठीक है, प्रोहिबिट मतलब रोकना कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले है फिजिकल पनिशमेंट। आप चाहें तो इस चीज़ को नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हमारा जो रिटर्न वर्क है वो इस पर स्टार्ट हो जाएगा। सो, देखिए सबसे पहले है नो फिजिकल पनिशमेंट, कि बच्चे को हाथ उठाना ही नहीं, आपने बिल्कुल फिजिकली पनिश नहीं करना, उसको मुर्गा नहीं बनाना, ठीक है। तो उसको मेंटल हरासमेंट भी नहीं करनी, यानी कि डीमोटिवेटिंग वर्ड्स की तुम तो ये कर ही नहीं सकते हो, मतलब नेगेटिव एटीट्यूड बच्चों को बिल्कुल आपने शो नहीं करना है, चाहे वो फिजिकली हो या मेंटली हो, ठीक है। बच्चों पर प्रेशराइज उसको नहीं करना है। सेकंड क्या है कि जो भी गवर्नमेंट टीचर्स हैं वो प्राइवेट ट्यूशन्स नहीं दे सकते, चाहे तो private tuitions in the sense चाहे आप अपने घर पे जा घर पे ही दे रहे हैं या फिर आपने कोई कोचिंग क्लासेस पर जाकर आप ट्यूशन दे रहे हैं या फिर आप चाहे यूट्यूब पर ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है, कहीं भी आप अदर देन योर स्कूल आप टीच नहीं करेंगे, ठीक है। फ्री में पढ़ा रहे हो पढ़ाते रहो, लेकिन ट्यूशंस जहाँ पे आपका अर्निंग सोर्स है वो चीज़ आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये अगर आप पकड़े गए तो उसके अगेंस्ट भी एक्शन लिया जा सकता है, ये RTE कहता है। देन नो कैपिटल फी। अब हम पहले ही कहते हैं कि ये एजुकेशन क्या है, it provides free and compulsory education, यानी कि सारी एजुकेशन फ्री है, कैपिटल फी किसी चीज़ के लिए लिए नहीं जाएगी, चाहे वो आपकी यूनिफॉर्म है, आपकी टेक्स्ट बुक्स हैं, ठीक है, कोई भी stationery, whatsoever material you need to study, ठीक है, उस चीज़ के लिए आपसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जाएगा, वो कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट होनी चाहिए, ठीक है, कोई भी आपसे उसके लिए पैसे नहीं ले सकता। Then is no screening procedure. Screening मतलब अगर आपने किसी चीज़ में एंट्री करनी होती है तो उसके लिए जैसे होता है ना मॉडलिंग के लिए भी स्क्रीनिंग होती है कि अपना फोटोशूट करिए, पोर्टफोलियो दिखाइए, तो यहाँ पर कोई स्क्रीनिंग नहीं है, यानी कि अगर आपके पास पुराना अपना कोई सर्टिफिकेट नहीं है, सपोज आप क्लास फाइव में जाना चाहते हैं तो आपको क्लास फोर का सर्टिफिकेट दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी एज के अकॉर्डिंग अप्रोप्रिएट क्लास में एडमिशन ले सकते हैं। किसी बच्चे के पास कोई भी डॉक्यूमेंट कम है तो उसको प्रोहिबिट नहीं किया जाएगा कि आपके पास ये चीज़ नहीं है तो आपको हम एडमिशन नहीं दे सकते, ठीक है। तो एलिमेंट्री एजुकेशन तक जब तक बच्चा चौदह साल का है तब तक ये चीज़ों का आ, कोई इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद तो सर्टिफिकेट्स की हम कहते हैं बहुत ज़्यादा वैल्यू है, ठीक है, ईच एंड एवरी पेपर हमको शो करना पड़ता है, लेकिन एलिमेंट्री लेवल तक कोई स्क्रीनिंग प्रोसीजर नहीं होता। कोई सर्टिफिकेट अगर आपके पास मिसिंग है तो टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि आपकी एडमिशन हो जाएगी, ठीक है, ये RTE कहता है। Then running school without recognition. अब हम कहते हैं ना कि ये क्या है, सीबीएसई एफिलिएटेड या फिर एनसीईआरटी का सिलेबस है इसमें, तो अब आपने पीछे पोस्ट ग्रेजुएशन जब आप करके आए होंगे या ग्रेजुएशन भी की होगी तो यूजीसी के द्वारा काफ़ी कॉलेजेस की ऐसी लिस्ट आई थी कि ये यूजीसी द्वारा एफिलिएटेड नहीं कॉलेजेस हैं, यूजीसी ने इनको प्रमाणित नहीं किया, लेकिन इन्होंने लिख दिया कि भाई हम यूजीसी एफिलिएटेड कॉलेज हैं, ठीक है, कि उसके द्वारा ही हमारी जो सारी एजुकेशन का सिनेरियो है एंड ऑल, तो इन्होंने बोल दिया ये कॉलेज एफिलिएटेड नहीं है, तो इस तरह का आप इंस्टीट्यूशन कोई भी रन नहीं कर सकते विदाउट रिकॉग्निशन। आपको किसी ना किसी के अंडर अपनी रिकॉग्निशन करवानी पड़ेगी, चाहे वो सीबीएसई है, ठीक है, कोई भी पी, अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड है, या फिर किसी भी स्टेट का है, तो कोई ना कोई रिकॉग्निशन होनी चाहिए। अनरिकॉग्नाइज्ड स्कूल आप नहीं रन कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट भी एक्शन लिया जाएगा। ये चीज़ें क्लियर हो गई, prohibitions. Now is another important aspect of this.
Now next is number of teachers according to students. तो हम दो तरह से देखेंगे कि प्राइमरी के लिए क्या सिनेरियो है और अपर प्राइमरी के लिए क्या सिनेरियो है। यानी कि बच्चा अगर क्लास वन से लेकर फाइव तक है तो उनके लिए क्या सिनेरियो है, ठीक है। अगर बच्चा सिक्स टू एट क्लास में है तब क्या सिस्टम है, ठीक है। सबसे पहले नंबर ऑफ टीचर्स, ये हम जनरल देख रहे हैं कि अगर साठ बच्चे हैं एक क्लास में तो उसमें कितने टीचर्स होने चाहिए, दो टीचर्स होने चाहिए एज पर द सिनेरियो या फिर एज पर द रूल. अगर बच्चे साठ से नब्बे के बीच में है तो तीन टीचर्स होने चाहिए। अगर इक्यानवे से एक सौ बीस तक के स्टूडेंट्स हैं तो चार टीचर्स होने चाहिए उनको देखने के लिए। तो अगर 150 तक बच्चे हैं तो पांच टीचर्स होने चाहिए। लेकिन बच्चे अगर डेढ़ सौ से बढ़ जाते हैं, 151 प्लस हो जाते हैं बच्चे, तो वहाँ पर पांच teachers plus one head teacher उन सभी के ऊपर नज़र रखने के लिए वो होने कंपलसरी हैं। अब देखिए रेशो की अगर हम बात करें कि कितने बच्चों पर कितने टीचर्स चाहिए, यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं ना, दो टीचर्स यानी कि तीस बच्चों के लिए एक टीचर चाहिए, तीस बच्चे एक टीचर के नज़र में रह सकते हैं। तो प्राइमरी क्लासेस के लिए क्या है कि तीस बच्चे के लिए एक टीचर। अगर प्राइमरी क्लास में बच्चे दो सौ से ज़्यादा हैं तो वहाँ की रेशो क्या हो सकती है कि चालीस बच्चों के लिए एक टीचर हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम साथ में ये भी देखते हैं कि मिनिमम आवर्स वर्किंग जो है प्राइमरी टीचर्स के लिए वो कितने हैं कि डेज़ कितने उनको कंपलसरी लगाने हैं, दैट इज़ टू हंड्रेड डेज़ उनका काम होना चाहिए। Then one year instructional hours है बेसिकली कि कितने घंटे वो एक साल में पढ़ाना, मिनिमम बात कर रहे हैं हम, मिनिमम कितने घंटे वो एक साल में पढ़ाएंगे, दैट इज़ एट हंड्रेड. और एक वीक में कितने घंटे वो पढ़ाएंगे, फोर आवर्स मिनिमम हम बात करें, मैक्सिमम तो कोई लिमिट ही नहीं है इस चीज़ की। ये तो है क्लास वन से लेके क्लास फाइव तक। अब ये बात आ जाती है क्लास सिक्स से लेके क्लास एट के स्टूडेंट्स की। अपर प्राइमरी पर क्या है, थर्टी फाइव स्टूडेंट्स की रेशो है। अगर थर्टी फाइव स्टूडेंट्स पर एक टीचर चाहिए और कितने घंटे वो पढ़ाएंगे, दो सौ बीस। एक साल में कितने घंटे वो मिनिमम पढ़ाएंगे, दैट इज़ वन थाउजेंड. और अगर वन वीक की बात करें तो four and half hours minimum teaching hours उनके होने चाहिए। और अगर हम जनरल बात करें minimum number of working hours per week including preparing hours, ठीक है, अगर स्कूल में वो अपना लेक्चर भी प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, थोड़ा फ्री पीरियड होता है, कोई अदर एक्टिविटीज़ भी दी जाती हैं, तो प्रिपेयरिंग आवर्स क्या हो गए पर वीक फोर्टी फाइव हो। पर डे एक दिन में मिनिमम उनको साढ़े चार घंटे पढ़ाना है अपर प्राइमरी को, और प्राइमरी के टीचर को एक दिन में चार घंटे पढ़ाना है। ये चीज़ क्लियर हुई। अब बिल्कुल लास्ट पॉइंट जो हम इसके रिलेटेड डिस्कस करने वाले हैं, सो स्कूल बिल्डिंग या फिर स्कूल प्रेमिसेस के लिए ये क्या इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि हर स्कूल में साफ सुथरा पानी पीने वाला वो अवेलेबल होना चाहिए, यानी कि special provision for drinking water, जहाँ पे कोई भी गंदगी ना हो वो होना चाहिए। बच्चों के लिए separate toilets for girls and boys होने चाहिए। प्लेग्राउंड फॉर फिजिकल फिटनेस, ठीक है, फिजिकल एक्टिविटीज़ कुछ भी उन्होंने स्पोर्ट्स खेलनी है, ठीक है, फिजिकल डेवलपमेंट के लिए प्लेग्राउंड स्कूल में होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद लाइब्रेरी स्कूल में होनी ज़रूरी है जिसमें डेली न्यूज़पेपर्स होनी चाहिए, मैगजीन्स होनी चाहिए और कोर्स के रिलेटेड जो है बुक्स अवेलेबल होने चाहिए एक्स्ट्रा, ठीक है। उसके बाद देखिए कितने दायरे में स्कूल होना चाहिए, डिस्टेंस, या फिर फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर हैं, आपका घर यहाँ पर है, तो ये जो रेडियस है ये होगा वन किलोमीटर, यानी कि वन किलोमीटर दायरे में अगर प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं या यानी कि क्लास वन से क्लास फाइव तक के बच्चे हैं तो उनका स्कूल जो है विद इन वन किलोमीटर के दायरे में होना चाहिए, ठीक है। अगर हम अपर प्राइमरी की बात करें तो ये क्लास सिक्स से एट तक के बच्चे हैं, इनका जो स्कूल है वो होना चाहिए तीन किलोमीटर के दायरे के बीच बीच में, इससे ज़्यादा दूर बच्चों का स्कूल नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया अपर प्राइमरी के लिए और ये हो गया प्राइमरी के लिए, ये चीज़ क्लियर हो गई। और देखिए एक चीज़ टीचर्स के लिए भी इन्होंने बोली थी कि नेशनल लेवल टेट के एग्ज़ाम होना चाहिए टीचर्स के लिए, ताकि वो भी इम्प्रूव कर पाएँ, सिर्फ स्टूडेंट्स ही नहीं, स्टूडेंट्स भी तभी अपग्रेड हो पाएंगे अगर टीचर्स बेटर एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। तो national level Teacher Eligibility Test किन्होंने सजेस्ट किया था, किन्होंने लेकर आए थे वो, that was RTE 2009। So friends यहाँ पर हमारी ये एक्ट RTE का कंप्लीट होता है। तो देखिए कोई भी टीचिंग का एग्जाम हो, टीचिंग लेवल का कोई भी पेपर हो, CTET, P, PTET हो या फिर विच एवर स्टेट एग्जाम, ठीक है, डी ट्रिपल एस बी हो या फिर के वी एस का एग्जाम हो, तो ये एक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड द अपकमिंग वीडियो जो हम CCE करने वाले हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये दोनों, अ, क्या है, डायरेक्टली रिलेटेड टू एजुकेशन है। क्लियर? सो इसमें अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, डाउट्स आपके दूर कर दिए जाएंगे। एंड फ्रेंड्स वीडियो हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। See you in the next video, till then keep watching.